आज हम आपको सेर करवाएंगे इस करदू में वाके लोर कचूरा जील की किनारी काइम शेंगरीला रिजॉर्ट्स की इस करदू एक अलगी दुनिया है यहां की जिन्दगी बड़े शेहरों की जिन्दगी से बहुत खुबसूरत है जिसका अंदाजा तो हवाई जाहाज से उतरते ही हो जाता है शेंग्रीला रिजॉर्ट्स इस करदू शेहर से 20 मिनट के ड्राइव के फासले पर है लोर कचूरा जील यह शेंग्रीला जील असल में शेंग्रीला रेस्ट हाउस का हिस्सा है शंग्रीला पाकिस्तान के खुबसूरत तरीन मकामात में से एक है बलके अगर ये कहा जाए कि शंग्रीला जमीन पर जन्नत का एक टुकड़ा है तो बेजाना होगा शंग्रीला रिजॉर्ट 1983 में बनाया गया इस जील का साफ शफाव पानी खुबसूरत नजारे और फरत बक्ष मौसम स्याहों के लिए किसी नेवत से कम नहीं ये जील दुनिया भर में एक मुनफर्द मकाम रखती है इसके अतराफ खुदरत की शहकार ऐसे बखेरे पड़े हैं कि पूरा इलाका जन्नत का नजारा पेश कर रहा होता है जील को अगर आप बलंदी से देखें तो बिलकुल दिल की शकल की नजर आती है शंग्रीला रेस्ट हाउस चीनी तरज तामीर का नमूना है स्याहों की बड़ी तादाद इसको देखने के लिए आती है इन पहाडों और शंग्रीला जील के दर्मियान आपको एक जहाज भी खड़ा नजर आएगा ये बेजी त्री जहाज है उनिस सो तरपपन में ये जहाज सकरदू एरपोर्ट से उड़ा और इंजिन फिल होने के बाइस क्रैश लैंडिंग की शंग्रीला रिजॉर्ट के माले किसे यहाँ ले आए ये जहाज अब शंग्रीला रिजॉर्ट का रेस्टरॉन बन चुका है ये लागा इतना खुबसूरत है कि यहाँ आकर इनसान ताजा दम हो जाता है जील के गहरे नीले और ठंडे पानियों में ट्राउट मचलियां तैरती देखी जा सकती है ट्राउट मचली यहां के खुसूसी सौखात मानी जाती है जो अपनी लज़त की वज़ा से पूरी दुनिया में मशहूर है हर तरफ बरफीले पहाड, हरियाली और ठंडक स्याहों के लिए किसी नेमत से कम नहीं शेंग्लीला में जाकर इस बात का अंदाजा हुआ ह कि हमने जितना सुना था ये उससे कहीं ज्यादा हसीन है इनसान यहां आकर कुदरत के हुस्न में ऐसा गम हो जाता है कि मर भी जाए तो हैरत ना हो